हेलो फ्रेंड्स, जायकेदार तड़का में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही अनोखी recipe. ये मैंने खुद ही इन्वेंट की है, जिसका नाम मैंने रखा है पोहा पैन केक। ये देखिए फ्रेंड, ये बिल्कुल ही अलग recipe है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें एक कप पोहे की ज़रूरत है, जिसे चूरा भी बोलते हैं। अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसे ग्राइंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये recipe मैंने खुद से सोच के बनाई है। ये देखिए, उसके बाद फ्रेंड्स हमें 250 ग्राम के करीब मटर ले लेना है। इसे भी हमें ग्राइंड कर लेना है दरदरा। और फ्रेंड्स, हमें एक आलू चाहिए, ऐसे छील के हमें इसे ग्रेट कर लेना है पतला पतला। और फ्रेंड्स, ये ग्रेट किए हुए आलू को पानी में डाल के इसका जो होता है स्टार्च उसे निकाल देना है। धोने के बाद फ्रेंड्स इसमें थोड़े झाग निकलते हैं, इसे हमें गिरा के सिर्फ फ्रेश ग्रेट किए हुए आलू को लेना है। इसका पानी सारा निकल गया है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों की ज़रूरत है हमें, जैसे नमक हो गया स्वाद के अनुसार, दो बड़े प्याज, दो हरी मिर्च, ये धनिया की पत्ती, एक बड़ा टमाटर, ये आलू जो हमने ग्रेट करके धो के रखा है। ये देखिए फ्रेंड, अदरक लहसुन का पेस्ट है और एक टेबलस्पून के करीब गरम मसाला। उसके बाद ये देखिए हमारे पिसे हुए मटर और ये पिसा हुआ पोहा है। अब हमें फ्रेंड्स एक बाउल लेना है और उसमें वन बाय वन इन सभी चीज़ों को डाल लेना है। फ्रेंड्स, ये recipe जैसे मैं बना रही हूँ, आप भी बिल्कुल वैसे ही स्टेप बाय स्टेप बनाएं। ये बहुत ही स्वादिष्ट recipe बनी थी। मुझे खुद से नहीं पता था ये बनने के बाद कैसी लगेगी, बट मुझे भी बहुत अच्छी लगी और मेरे घर वालों को भी बहुत पसंद आई ये recipe. आप भी ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप चाहे तो एक साथ भी सारी चीज़ों को डाल सकते हैं। झटपट बनने वाला ये बहुत ही अलग टाइप का नाश्ता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। अब इन सभी चीज़ों को मिला लेना है अच्छे तरीके से पोहे में।
थोड़ा सा ये ड्राई होगा क्योंकि पोहा जो है सूखा था। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना है। सब्जियों का जो मॉइस्चर है पोहे ने सोख लिया है, तो इसलिए थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसे अच्छे तरीके से चला के गूँथ लेना है। और जब ये अच्छे तरीके से मिल जाए फ्रेंड्स, तब हम इसे ढक के दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। ये देखिए अच्छे तरीके से मिल चुकी है। अब हम इसे ढक देंगे दस मिनट के लिए। ये देखिए ये दस मिनट रेस्ट कर चुकी है। अब देखते हैं हम इसे। ये देखिए अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखेंगे हम पैन लो फ्लेम पे और उसको ग्रीस कर लेंगे ऐसे ऑयल से। ये हमें तल के नहीं बनाना है, ये हमें ऐसे ही सेक के ही बनाना है पोहा पैनकेक को। फ्रेंड्स, मैंने ये पोहा पैनकेक दो शेप में बनाया है, चार बड़े बड़े और चार छोटे छोटे। आप इसे जो भी शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे अच्छे तरीके से गोल करके हाथों से बहुत अच्छे तरीके से इसे दबाएं ताकि ये फूटे ना, और इसे अच्छे तरीके से चिपका के शेप दे लें, कहीं से इसमें दरार ना रहे। फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा बड़ा बन गया था। मीडियम मोटाई रखनी है इसकी टिक्की की, ताकि जो सब्जियां हैं वो धीमी आंच पे अच्छे तरीके से पक जाएं। ये देखिए, ये चारों बन के रेडी है बड़े शेप में। अब हमें चार छोटे-छोटे बनाने हैं।
उसके बाद फ्रेंड्स हमें एक कटोरी में थोड़ा सा मैदा लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हमें एक गाढ़ा घोल तैयार करना है, जिससे हम टिक्कियों को जो पैनकेक है उसे हम कोट करेंगे। ये देखिए, ये घोल बन के बिल्कुल तैयार है। अब हमें जो छोटी छोटी टिक्कियाँ ली थी उसे इसमें डिप करके हमें ग्रीस किए हुए पैन पे रख देना इस तरीके से फ्रेंड्स। ये देखिए, बिल्कुल आप ऐसे ही रखें। फ्लेम जो है फ्रेंड्स एकदम लो ही रखिएगा आप, ताकि ये धीमी आंच पे पके अच्छे तरीके से। फिर हमें ऊपर से थोड़ा सा कोट कर लेना है इसे और इस तरीके से पलट के दोनों तरफ से हमें इसे सेक लेना है। हल्का हल्का इसे ग्रीस करते रहना है क्योंकि डीप फ्राई नहीं हो रही है, लेकिन हल्का हल्का ग्रीस करेंगे तभी अच्छे तरीके से पकेगी। कंटिन्यू फ्रेंड्स इसे आप पलटते रहें ताकि हर तरफ से अच्छे तरीके से पक जाए। ये देखिए, अब ये हो चुकी है अच्छे तरीके से। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब फ्रेंड्स पैन को एक बार और ग्रीस करेंगे और अब हम बड़े शेप वाला बनाएंगे। फ्रेंड्स इसे हम डिप करके नहीं डालेंगे क्योंकि डिप करने में ये टूट जा रहा है, तो इसलिए हम इसे डायरेक्ट पैन में रखेंगे और फिर ऊपर से इसे कोट करेंगे। और देखिए ये जो किनारियों में निकल जा रहा है, आप किसी स्पून की सहायता से इसे आप किनारे से ऐसे ऐसे दबा लें ताकि एक अच्छा शेप मिले इसे।
अब इसे धीरे से इसे हमें पलट लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब दूसरी साइड भी हमें मैदे से कोट कर देना है इसे। इस तरीके से जो किनारियों पे मैदा निकल जाए उसे हमें चम्मच की सहायता से इस तरीके से शेप दे देना है। ये देखिए, इसे भी हमें दोनों तरफ से पलटते हुए अच्छे तरीके से पका लेना है, थोड़ा-थोड़ा ग्रीस करते हुए, ताकि अंदर की सब्जियां जो हैं एकदम धीमी आंच पे बहुत अच्छे तरीके से पक जाएं। ये देखिए, कंटिन्यू इसे हम हर तरफ से पलट के पका लें। ये देखिए, अब ये भी पक ही चुकी है अच्छे तरीके से। और फ्रेंड्स, हमें इसे निकाल लेना है। ये देखिए, खूब अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हमें दूसरी टिक्की भी बना लेनी है, बिल्कुल उसी तरीके से। अगर आपके घर में मेहमान आए तो झटपट आप ये recipe बना सकते हैं, मेहमान भी खाकर आपकी तारीफ़ करेंगे ये न्यू recipe. ये देखिए, इसे भी हम पलट लेते हैं अच्छे तरीके से। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट भी ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें, उसके बाद कमेंट करें कि आपकी ये recipe कैसी बनी थी। मैंने तो पहली बार बनाई, खुद से इन्वेंट की है, खाने के बाद सबने तारीफ़ की है। आप भी ज़रूर इस recipe को बनाएं और खाएं। फ्रेंड्स, बन के रेडी है हमारा पोहा पैनकेक दो शेप में। आप भी इसे बनाएं और ज़रूर खाएं। Thanks for watching video. Bye bye.